Today we are study about B pharmacy first semester HAP human anatomy and physiology. इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसका सब्जेक्ट कोड है B P one zero one T. आज हम लोग देखेंगे एक क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, जिसमें बोला है कि define tissue and write its classification, write a detail notes on connective tissue या epithelial tissue. एक क्वेश्चन है जिसमें से बोल रहा है कि नोट्स लिखना है connective tissue के बारे में या epithelial tissue के बारे में, और tissue को डिफाइन करना है, डिफाइन करना है tissue को। तो हम लोग देखते हैं क्या है tissue, किसको बोलते हैं। A tissue is a group of similar cells that works together to perform a specific function. क्या बोल रहा है यार, tissue जो है एक सिमिलर ग्रुप का एक सेल है जो बहुत सारे सेल मिलकर tissue बनाता है और एक स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करता है। ठीक, it multicellular organism tissue form the structural and functional unit. Tissue क्या है, एक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट भी इसको बोलते हैं। That contribute to the organism overall functioning. या पार्टिसिपेट करता है किसमें, एक ऑर्गेनिज्म ओवरऑल जो फंक्शनिंग परफॉर्म करता है। ठीक, they can found in both plant and animals are essential for maintaining the body organisation. बोल रहा है कि बॉडी बनने के लिए और प्लांट और एनिमल्स दोनों में जो है किसकी जरूरत पड़ती है, सेल की जरूरत पड़ती है। जो सेल, बहुत सारा सेल मिलकर epithelial tissue परफॉर्म करता है और tissue जो है इसेंशियल है बॉडी या प्लांट के ग्रोथ के लिए, या बॉडी के ग्रोथ के लिए, या मेंटेन करता है या बॉडी के organisation के लिए। ओके, समझ गए ये। उसके बाद से इसका देखते हैं क्लासिफिकेशन देखते हैं। Tissue का क्लासिफिकेशन है, tissue are classified into four main types in animals and two main types in plants. बोल रहा है कि tissue जो है क्लासिफाइड किया गया हुआ है, फोर मेन टाइप जो है वह एनिमल्स के लिए, एनिमल्स में कितने टाइप में बांटा गया है, फोर टाइप में, चार टाइप में बांटा गया, और प्लांट्स में कितने, टू टाइप्स में बांटा गया है। तो हम लोग पहले सबसे पहले देख लेते हैं एनिमल्स में। एनिमल्स में स्पेसिफिक पूछा हुआ है कि connective tissue और epithelial tissue के बारे में। तो हम लोग देखते हैं एनिमल्स में, तो in animals epithelial tissue, animals में सबसे पहला क्या आता है, epithelial tissue आता है। epithelial tissue किसे बोलते हैं, epithelial tissue बोला है कि covers the body surface and lines hollow organs cavity and ducts. बोल रहा है कि epithelial tissue किसे बोलते हैं और कहाँ प्रेजेंट रहता है। यह बोल रहा है कि कवर्स करता है बॉडी के सरफेस में, सबसे ऊपरी जो परत होता है, सबसे अपर वाली पार्ट जो होता है उसको, उस पर प्रेजेंट रहता है और उसके लाइंस पे हॉलो ऑर्गन्स, हॉलो ऑर्गन्स में मतलब हो जाएगा, इंटेस्टाइन और मेनी टाइप्स ऑफ डक्ट जो हॉलो रहे उसकी लाइनिंग के पे प्रेजेंट रहता है यार।
और कैविटी के लाइनिंग पर भी प्रेजेंट रहता है, कोई भी हॉलो ऑर्गेन हो उसमें। इसका फंक्शन क्या रहता है, इसका फंक्शन देख लेते हैं। यह प्रोटेक्शन में हेल्प करता है और एब्जॉर्प्शन में एंड सेक्रेशन में एंड फिल्ट्रेशन में। बोल रहा है प्रोटेक्शन जो प्रोटेक्ट करता है किसी भी बॉडी के ऑर्गेन को, और ऑब्जर्व, एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन जो कोई भी एब्जॉर्ब कर लेता है बॉडी के, वो अपने अंदर अवशोषित कर लेता है, जिसका हिंदी होता है अवशोषित कर लेता है अंदर अपने अंदर, उसको एब्जॉर्प्शन बोलते हैं। सेक्रेशन, सेक्रेशन मतलब कोई भी सेक्रेट करता है, जैसे कहीं से अगर कोई चीज़ पर प्राप्त हो उसके ऊपर एक्यूमुलेट हो जाए या वहाँ से फ्लूइड व्लूइड निकलता हो, फ्लूइड निकलता है किसी जगह से, उसी को सेक्रेशन बोलते हैं। और एंड फिल्ट्रेशन, फिल्ट्रेशन जाते हैं किसी चीज़ को फिल्टर करना, तो उसको फिल्ट्रेशन बोलते हैं। इसका एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं कि epithelial tissue का एग्जाम्पल कौन कौन सा है, तो ये स्किन आ जाएगा। Lining of the intestine, intestine के अंदर जो लाइनिंग रहता है वो भी epithelial tissue में आता है। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें कौन सा है। सेकंड वन आ जाता है connective tissue. Connective tissue किसे बोलते हैं? जो कनेक्ट करके रखता हो उसे connective tissue बोलते हैं, एक दूसरे से कनेक्ट करके रखता हो। इसमें आ जाता है सपोर्ट, ये भी क्या काम करता है, सपोर्ट का काम करता है। Connect and bind different tissue and organs of the body, मतलब ये connective tissue जो है एक दूसरे tissue को बाइंड करके कनेक्ट करके आपस में रखता है, और यह ऑर्गेन एक वन ऑर्गेन से अदर ऑर्गेन में भी यह कनेक्ट करके रखता है। उसके बाद इसका फंक्शन क्या है, ये कौन सा काम करता है, इसका क्या फंक्शन है, तो यह भी स्ट्रक्चरल सपोर्ट देता है, ये भी जो connective tissue भी, ये भी स्ट्रक्चरल सपोर्ट देता है। प्रोटेक्शन, ये भी प्रोटेक्शन में हेल्प करता है। And transportation of substances, fluid हो गया, कोई भी ion, cations, minerals, many types of proteins, ये सब जो रहता है एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करने में भी हेल्प करता है वो connective tissue. ठीक है, connective tissue का एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं। एग्जाम्पल क्या है connective tissue का, या बोन हो जाएगा, ब्लड हो जाएगा, कार्टिलेज, एडिपोज tissue जिसको फैट बोलते हैं, और एडिपोज tissue. उसके बाद से थर्ड नंबर में आ जाता है, सेकंड थर्ड पार्ट है मसल tissue. मसल tissue किसे बोलते हैं? मसल tissue में आ जाता है specialised for contraction and movements. ये कि-, इस सबसे पहले जो है कि किस, किसके लिए स्पेशल, किसके लिए बना हुआ है, या कॉन्ट्रैक्शन के लिए एंड मूवमेंट के लिए। कॉन्ट्रैक्शन मतलब कॉन्ट्रैक्ट करना, जो ये आपस में मतलब एक जगह कॉन्ट्रैक्ट करता है एक जगह, और मूवमेंट के लिए एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट होने के लिए। इसके टाइप्स, मसल tissue का टाइप्स है अलग अलग। स्केलेटल मसल, स्केलेटल मसल जो होता है वो वॉलेंट्री मूवमेंट अटैच करता है। वॉलेंट्री मूवमेंट उसको बोलते हैं जो खुद के कंट्रोल में हो, मतलब मैं, मेरा माइंड कर रहा है कि घूमने का है तो घूम रहा हूँ, मेरा माइंड क्या है कि मैं हाथ मोड़ूँ तो हाथ मोड़ जाता है। तो ये, ये जो मसल है ये कौन सा आ जाता है, ये वॉलेंट्री मसल कहलाता है। वॉलेंट्री मसल जो होता है वो खुद के कंट्रोल में होता है, अटैच टू द बोन, या बोन से अटैच रहता है, यहाँ जो बोन से अटैच रहता है। उसके बाद से होता है इसमें कार्डियक मसल। कार्डियक मसल क्या है? कार्डियक मसल जो है या इनवॉलेंट्री होता है, जो अपने कंट्रोल में नहीं होता। कार्डियक मसल होता है जैसे हार्ट हो गया, हार्ट जो है अपने कंट्रोल में नहीं है कि अभी हार्ट को चाहे तो रोक दें, अभी चाहे तो स्पीड बढ़ा दें, ये अपने आप होता है और ये माइंड के कंट्रोल में नहीं होता है, ये, एम, नेचुरल है, अपने आप खुद से ये फंक्शन होता रहता है। फाउंड इन द हार्ट, या हार्ट में पाया जाता है। उसके बाद से स्मूथ मसल, स्मूथ मसल जो होता है ये भी इनवॉलेंट्री होता है, स्मूथ मसल जो होता है ये भी क्या होता है, इनवॉलेंट्री होता है। इनवॉलेंट्री मतलब बताया अभी कि जो खुद के कंट्रोल में ना हो। Found in walls of organs like intestine and blood vessels. यह कहाँ पाया जाता है? इंटेस्टाइन्स के वाल पे, जो आंत होता है, आंतरिक जिसको भी बोलते हैं, वह उसके इंटेस्टाइन उसको बोला जाता है आंत को। तो आंत के वाल पे उसके सरफेस पे पाया जाता है और ब्लड वेसल्स के सरफेस पे, ब्लड वेसल्स। उसके बाद से फोर्थ नंबर में आ जाता है nerve tissue, sorry nervous tissue. Nervous tissue किसे बोलते हैं? Nervous tissue responsible for transmitting electrical impulse through the body. यह बोल रहा है रिस्पॉन्सिबल किससे रहता है? ट्रांसमीटर, ट्रांसमिटिंग इलेक्ट्रिकल इम्पल्स, मतलब कोई भी मैसेज देने के लिए यह रिस्पॉन्सिबल होता है। Through a, throughout the body, throughout the body, body के, बॉडी के ये रिस्पॉन्सिबल होता है कोई भी इलेक्ट्रिकल इम्पल्स देने के लिए, कोई मैसेज पहुंचाने के लिए, ट्रांसमिट करने के लिए, ठीक। उसका इसका फंक्शन क्या होता है? यह communication and control body, bodily functions. यह क्या करता है कि कम्युनिकेट करता है एक दूसरे से, कम्युनिकेट करने का काम करता है और कंट्रोल करता है बॉडी के फंक्शन को। जैसे अब रेस्पिरेटरी सिस्टम में रेस्पिरेशन हो रहा है, एक्सक्रीशन हो रहा है और उसके बाद से ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है, सबको मेंटेन करके और कंट्रोल करके आपस में कम्युनिकेट करके या नर्वस tissue जो है वो रखता है। इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? इसका एग्जाम्पल हो जाएगा brain, spinal cord and nerves. Brain जो है जानते हैं खुद से वो कंट्रोल करके रहता है। स्पाइनल कॉर्ड हो गया जो पीठ के रीढ़ में जो अंदर जो ये होता है स्पाइनल, उसी को स्पाइनल कॉर्ड्स बोलते हैं, एंड नर्व्स। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, इसमें आ गया अब बोला है कि detail notes on connective tissue. Connective tissue के बारे में डिटेल नोट्स लिख रहे हैं। Connective tissue is one of the four primary types of tissue in the body. अब क्या बोल रहा है कि connective tissue जो है is one of the four primary, तो चार में से सबसे प्राइमरी टाइप्स ऑफ tissue है बॉडी का। इसका फंक्शन क्या है? फंक्शन ऑफ connective tissue, इसका फंक्शन क्या है? फंक्शन है support, provide structural support. Example bone, bone जो हो गया वो स्ट्रक्चरल सपोर्ट देता है। बोन अगर नहीं रहेगा तो बॉडी में कोई सपोर्ट ही नहीं रहेगा और बॉडी वो सही से कहीं पर स्टेबल नहीं हो सकता है वो, इसलिए वो क्या होता है स्ट्रक्चरल सपोर्ट देता है। इसमें एग्जाम्पल हो जाएगा बोन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन जैसे cushions and protects organs and tissue, example adipose tissue हो जाएगा, ठीक। प्रोटेक्ट करता है ऑर्गेन को, tissue को। अब जैसे हार्ट है, हार्ट में अगर ऊपर रिब्स नहीं रहे तो क्या होगा कि वो प्रोटेक्ट नहीं कर पाएगा हार्ट को, जिससे री पीठ का जो रिब्स है तो वो क्या करता है उसको प्रोटेक्ट करने का काम करता है। एडिपोज tissue हो गया, जैसे कोई फैट हो गया तो फैट भी प्रोटेक्ट करता है उसको, कहीं पे धक्का लगा कुछ लगा कोई भी स्टिचेज हुआ तो उसको प्रोटेक्ट करने का काम करता है। उसके बाद से बाइंडिंग, बाइंडिंग में क्या बोल रहा है कि connects various tissue and organs, जिसमें लिगामेंट्स आ जाता है और टेंडन्स, टेंडन्स आ जाता है और लिगामेंट्स आ जाता है। लिगामेंट्स का क्या काम कर जाता है कि लिगामेंट जो है वह ये भी बाइंड करने का काम करता है एक दूसरे को। यह बाइंड करने का करना है कि लिगामेंट जो है वह मसल से, सॉरी बोन से, बोन में जो ज्वाइंट होता है वो उसको जोड़ने का काम करता है, तो यह लिगामेंट करता है। और टेंडन क्या करता है कि मसल से जो बोन में अटैचमेंट कराता है वो बाइंड करने का काम करता है, तो वो टेंडन कहलाता है। उसके बाद स्टोरेज आ जाता है। स्टोरेज में क्या है, स्टोर्स एनर्जी। connective tissue जो है यह एनर्जी भी स्टोर करके रखता है, या store energy. Example adipose tissue and minerals, जो एग्जाम्पल बोन, मिनरल्स, बोन क्या करता है, मिनरल्स भी स्टोर करके रखता है। उसके बाद से ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन में क्या हेल्प करता है, देखिए फंक्शन इसका क्या कहलाता है, सबसे पहले सपोर्ट हो जाएगा, उसके बाद से प्रोटेक्शन हो जाएगा, बाइंडिंग हो जाएगा, स्टोरेज हो जाएगा, ट्रांसपोर्टेशन हो जाएगा, इम्यून रिस्पॉन्स हो जाएगा, ये सब हो जाएगा इसका क्या हो जाएगा, फंक्शन हो जाएगा इसका, ठीक। और फंक्शन में क्या क्या होता है, एग्जाम्पल क्या क्या है, तो वो सब भी है डिस्क्राइब किए हुए, तो आप लोग देख लेंगे अच्छे से, याद भी कर लेंगे, कभी कभी कम्पिटेटिव, कम्पिटेटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है, ठीक है। तो ट्रांसपोर्टेशन क्या बोलते हैं, ट्रांसपोर्टेशन में ब्लड आ जाएगा, फ्लूइड हो जाएगा, जो ट्रांसपोर्ट काम करने का ब्लड जो है वो क्या ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करता है, फ्लूइड में भी, फ्लूइड जो है वो भी बहुत सारा फ्लूइड एक जगह से दूसरी जगह वो अपना मेंटेन करने के लिए ट्रांस, ट्रांसफ़र होता रहता है, ये connective tissue का ये हेल्प करता है ट्रांसपोर्ट और oxygen, nutrients and waste products. Oxygen भी ट्रांसपोर्ट करता है, न्यूट्रिएंट्स ट्रांसपोर्ट करता है, और वेस्ट प्रोडक्ट, जो वेस्ट प्रोडक्ट है जैसे यूरिनेशन हो गया, उसके बाद से डिफरेंट वेस्ट जो है उसको बाहर निकालने का काम भी करता है ये। उसके बाद से इम्यून रिस्पॉन्स, इम्यून रिस्पॉन्स क्या होता है, इम्यून जो मोस्टली होता है बॉडी के रोगों से लड़ने की क्षमता को या प्रोटेक्ट करता है। रोगों इम्यून एक जैसे आप बोलते हैं कि दवा खाते हैं तो हम लोग का इम्यून मजबूत होता है, तो वो इम्यून से लड़ने की क्षमता को, सॉरी फॉरेन पार्टिकल जो बाहर से आता है बॉडी के अंदर, जो बॉडी को, बॉडी को क्या बोलते हैं कि इन्हांस करने का काम करता है, मतलब सॉरी बॉडी को वो बॉडी को क्या करता है, वह एक रोग पहुंचाने का काम करता है और हार्मफुल पहुंचा इफेक्ट पहुंचाने का काम करता है, तो उसको या इम्यून रिस्पॉन्स भी देता है। इम्यून रिस्पॉन्स में हो जाएगा connective tissue contains cell, connective tissue जो है वह एक प्रकार सेल रखता है जो participate in the immune defence. जो इम्यून रिस्पॉन्स जो है connective tissue एक प्रकार का सेल, सेल जैसे कोई भी सेल वो अपने अंदर, अंदर जो होता है वो स्टोर करके रखता है सेल। सेल क्या करता है, सेल में कौन सा है, जो माइक्रोफेजेस एक सेल है जो उसको अंदर स्टोर करके रखता है, जो क्या करता है इम्यून डिफेंस में काम करता है। इम्यून डिफेंस मतलब कोई भी फॉरेन पार्टिकल से आया बॉडी में तो उसको किल करेगा, मारेगा या उसको रोकेगा, उसी को उसी मतलब इस इम्यून रिस्पॉन्स।
उसके बाद हम लोग देखते हैं कंपोजिशन ऑफ connective tissue. अब यह connective tissue बना किस तरीके से रहता है, किस चीज़ प्रकार का बना रहता है connective tissue, तो वही कंपोजिशन क्या क्या है, तो इसको कंपोजिशन बोलते हैं। Connective tissue is composed of three main components. इसमें जो है तीन मेन कंपोनेंट्स से, तीन मेन कंपोनेंट्स से बना रहता है यह connective tissue. सबसे पहले इसमें क्या आता है, सेल। किस किस से बना रहता है, तो यह सेल से बना रहता है। सेल हो गया, सेल के अंदर आ जाता है फाइब्रोब्लास्ट। फाइब्रोब्लास्ट एक प्रकार का सेल के अंदर ही सब ये टाइप्स हैं। फाइब्रोब्लास्ट आता है, तो फाइब्रोब्लास्ट क्या होता है, most common cell types in connective tissue. Connective tissue का यह मोस्ट कॉमन टाइप सेल है, एक प्रकार का सेल है जो proper secretes fibres and ground substances. यह सेक्रेट क्या करता है, ग्राउंड सबस्टांस जो रहता है वो सेक्रेट करता है और फाइबर सेक्रेट करता है फाइब्रोब्लास्ट। अब हम लोग देखते हैं इसी का सेल का ही टाइप ए, सब यूनिट ए, सब क्लासेस हैं। एडिपो, एडिपोसाइट्स। एडिपोसाइट्स क्या होता है, एडिपोसाइट जो होता है fat cells primarily found in adipose tissue, adipose tissue that store lipids. यह क्या करता है, एडिपोसाइट जो है यह प्राइमरी फाउंड सेल है, फैट सेल है, यह जो है फैट सेल है। एडिपोसाइट जो है क्या है, यह फैट सेल है। प्राइमरी फाउंड इन एडिपोज, सबसे पहले क्या पाया जाता है, एडिपोज दैट स्टोर लिपिड्स। यह स्टोर क्या करता है, लिपिड को स्टोर करके रखता है। मैक्रोफेजेस, मैक्रोफेजेस क्या होता है कि यह इम्यून सेल है that digest foreign substance. Foreign जो बाहर से कोई भी सबस्टांस हो जो बॉडी के लिए हार्मफुल हो और हार्मफुल इफेक्ट पहुंचाता हो, उसी को फॉरेन सबस्टांस बोलते हैं। जो माइक्रोफेजेस है, माइक्रोफेज इम्यून को बूस्ट करने का काम करता है और डाइजेस्ट कर देता है फॉरेन, फॉरेन सबस्टांस को। उसके बाद हम देखते हैं मास्ट सेल। मास्ट सेल क्या होता है, मास्ट सेल जो होता है release histamine and other substances during inflammatory and allergic response. क्या बोल रहा है कि मास्ट सेल जो है अपने अंदर एक प्रकार का हिस्टामिन जो है वह सिक्रेट, हिस्टामिन रखता है, कंटेंस करके रखता है, जो अगर कोई भी, अम, एलर्जिक रिएक्शन हो या किसी भी बॉडी के किसी भी जगह पे अगर चोट लग गया हो या इंजरी हो गया हो तो यह मास्ट सेल जो है यह एक्टिव हो जाता है, इसके पास मैसेज चला जाता है और यह क्या करता है उसको हील करने के लिए, मतलब उसको, अ, बचाने के लिए उस जगह पे क्या रिलीज कर जाता है, हिस्टामिन जो है वह रिलीज कर जाता है। हिस्टामिन सबस्टांस ड्यूरिंग इन्फ्लामेटरी, उससे क्या होता है कि वहाँ पे हिस्टामिन जो है एक्यूमुलेट हो जाता है, जमा हो जाता है, तो वहाँ इन्फ्लामेशन हो जाता है, वहाँ फूल जाता है, जिससे हम लोग वहाँ पे अगर उसको टच करें तो उसमें पेन होता है। और एलर्जिक रिस्पॉन्स के लिए भी जैसे हम लोग को रनिंग हो जाए, रनिंग नोज हो जाता है, नाक से पानी जब बहने लगता है तो हिस्टामिन ही रिलीज होता है, हिस्टामिन रिलीज होता है और वहाँ पे उस जगह पे इरिटेशन जाकर प्रोड्यूस करता है और जो सेल वहाँ से एक प्रकार का फ्लूइड रिलीज करता है, सेक्रेट करता है उसको हटाने के लिए।
इसलिए नाक से पानी बहना स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद हम लोग देखते हैं सेकंड वाला क्या आ जाता है इसमें, फाइबर्स। पहले क्या था, सेल था, उसके बाद हम लोग फाइबर देखते हैं। फाइबर क्या होता है, फाइबर प्रोवाइड्स स्ट्रेंथ, यह क्या करता है, स्ट्रेंथ मतलब मजबूती प्रदान करता है, strength provide strength, elasticity and support. Elasticity मतलब होता है कि कोई भी चीज़ हो, जैसे रबर हो गया, रबर को अगर एक बार खींचे तो वो क्या होता है, लमर जाता है, मतलब वो बढ़, उसका जो लेंथ जो बढ़ जाता है, पर छोड़े तो फिर वो सेम सिमिलर साइज में आ जाता है, उसी को इलास्टिसिटी बोलते हैं। उसमें क्या है कि फाइबर जो होता है वो स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करता है और इलास्टिसिटी भी प्रोवाइड करता है, सपोर्ट भी करता है टू connective tissue. अब इसमें कौन कौन सा फाइबर्स हैं उसके भी क्लासिफिकेशन हुआ है कि फाइबर्स में कौन कौन सा फाइबर्स हैं। तो यहाँ कोलेजन फाइबर है, collagen fibres strong and flexible provide tensile strength. क्या बोल रहा है कि कोलेजन फाइबर जो है स्ट्रॉन्ग एंड फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल होता है। यह क्या होता है, स्ट्रॉन्ग, यह बहुत मजबूत होता है और फ्लेक्सिबल मतलब यह फ्लेक्सिबल मतलब बढ़, बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, इसको फ्लेक्सिबल अगर उसको उसमें अगर फोर्स लगाए तो वो अपनी लेंथ को बढ़ा भी सकता है और उसके बाद फिर छोड़ दें तो फिर वो अपने शेप में आ जाएगा, उसी को फ्लेक्सिबल बोलते हैं। प्रोवाइड टेंसाइल स्ट्रेंथ, वह टेंसाइल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। Found in the tendon ligaments skin. Skin जो है अगर उसमें स्ट्रेंथ अगर ये फोर्स लगाए तो वो स्किन क्या होता है, वो फैल भी जाता है, उसके बाद फिर छोड़ो तो फिर शेप में आ जाता है। उसी बात से आता है टेंडन और लिगामेंट्स। हम लोगों ने बताया कि टेंडन क्या होता है कि टेंडन जो मसल से बोन में अटैचमेंट कराता है। हम लोग का जो ज्वाइंट है, ज्वाइंट में सब में वो टेंडन लगा रहता है, जिसकी वजह से हम लोग कोई भी ज्वाइंट को मूव कर सकते हैं या आकार उसका चेंज कर सकते हैं, तो उससे टेंडन्स की हेल्प से होता है। और लिगामेंट जो होता है वह मसल से, मसल से बोन में अटैचमेंट होता है, तो उसको लिगामेंट्स बोलते हैं। और sorry, tendon muscle to bone attachment. Tendon क्या होता है, टेंडन जो होता है वो मसल से बोन में होता है और लिगामेंट जो होता है वहाँ ज्वाइंट होता है बोन से बोन में ज्वाइंट जो होता है वो लिगामेंट कहलाता है। उसके बाद से इसमें आ जाता है इलास्टिक फाइबर। इलास्टिक फाइबर क्या होता है, ये कंटेन्स इलास्टिन या इलास्टिन कंटेंट्स रखता है, जैसे हो गया स्किन हो गया, लंग्स हो गया, ब्लड वेसल्स और वाल्स हो गया। जैसे स्किन वो अपने शेप अगर फोर्स लगाएं तो चेंज भी कर सकता है। लंग्स हो गया, जैसे अब सांस लेते हैं, अंदर अगर सांस लेते हैं तो क्या होता है, डायफ्राम उसको स्ट्रेंथ उसका बढ़ जाता है, तो लंग्स जो होता है वो फूल भी जाता है और फिर से छोड़े तो वो सिकुड़ जाता है, फिर से अगर सांस छोड़े तो वो सिकुड़ जाता है, तो उसमें बढ़ने और घटने की क्षमता ज़्यादा ही रहता है, इसलिए क्या बोलता है कि इलास्टिक फाइबर्स ये कहलाता है, इलास्टिक फाइबर। उसके बाद से रेटिकुलर फाइबर होता है। रेटिकुलर फाइबर्स क्या होता है, यह thin collagen fibres that forms a supportive networks. यह रेटिकुलर फाइबर्स क्या बोलता है, यह थिन होता है, कोलेजन फाइबर्स या थिन कोलेजन फाइबर्स होता है, या जो सपोर्टिव नेटवर्क या नेटवर्क का काम करता है, जैसे स्प्लीन हो गया और लिम्फ नोड हो गया। स्प्लीन जहाँ जो डेड सेल होता है, जब हम लोग सेल जो है वह डेड करता है तो वहाँ जाके स्टोरेज हो जाता है, वो स्प्लीन, स्प्लीन में ही स्टोरेज होता है। और लिम्फ नोड में क्या है, लिम्फ नोड में जो इम्यून, इम्यून रिस्पॉन्स के वक्त टी सेल सिंथेसाइज होता है, तो यह कैसे में हो जाता है, ये एक बोल सकते हैं कि लिम्फ नोड में जाके यह सिंथेसाइज होता है, वहाँ से इसका फॉर्मेशन होता है टी सेल का, जो इम्यून से, इम्यून सिस्टम जो है वह बूस्ट होता है और रोगों से लड़ने की क्षमता जो होता है वह प्रदान करता है। तो जैसे एक प्रकार का मान सकते हैं कि सैनिक जो तैयार होता है तो वह कहाँ होता है, लिम्फ नोड में होता है। जैसे बॉडी का सैनिक है तो वह लिम्फ नोड में जाके होता है। उसके बाद से थर्ड आ जाता है ग्राउंड सबस्टांस। ग्राउंड सबस्टांस क्या होता है कि ground substance the non cellular materials that fills the space between cells and fibres. क्या बोल रहा है कि ग्राउंड सबस्टांस जो होता है कि ग्राउंड सबस्टांस में वैसे मटेरियल्स रहता है या नॉन सेलुलर मटेरियल्स होता है, या क्या होता है नॉन सेलुलर मटेरियल्स होता है that fills the space between cell and fibres. Cell और फाइबर्स ये अलग अलग होते हैं। सेल जो होते हैं वह सेल, सेल अलग होते हैं और फाइबर्स अलग होते हैं। फाइबर्स पता चल गया कि कौन कौन से फाइबर्स होते हैं। सेल हो गया, सेल में अलग अलग टाइप्स हो गया, सेल tissue ऑर्गन से ये अलग हो जाते हैं। तो इसके इस दोनों के बीच में जो गैप होता है, गैप में, और इसलिए कि अगर गैप है तो उसके अंदर कोई फ्लूइड होगा, तो यह कौन सा समझ ग्राउंड सबस्टांस मटेरियल्स इसमें भरे रहते हैं फ्लूइड में। मेड अप ऑफ वाटर, यह किसका बना रहता है, जनरली वाटर का बना रहता है। इस एग्जाम्पल में अगर हम देख लेते हैं कौन सा एग्जाम्पल है इसमें, ग्लाइको, ग्लाइकोसामिनो ग्लाइकेंस, ग्लाइकोसामिनो ग्लाइकेंस जो इसका अगर शॉर्ट फॉर्म में बोले इसको तो जी ए जी एस, ग्लाइकोसामिनो ग्लाइकेंस। ओके, आगे आप देखते हैं हम लोग उसके कंपोजिशन के हिसाब से देख सकते हैं। अब यह टाइप्स के हिसाब से हम लोग देख सकते हैं, तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा इसलिए हम लोग स्किप कर देते हैं इसको। तो थोड़े हम लोग थोड़ा बहुत देख लेते हैं कि क्या क्या है। Connective tissue are categorize into two broad groups. Connective tissue जो है यह टू ब्रॉड ग्रुप्स में यह डिवाइडेड है। एक connective tissue प्रॉपर, प्रॉपर एक connective tissue होता है, एक स्पेशलाइज्ड connective tissue होता है। ठीक, connective tissue प्रॉपर में आता है लूज connective tissue. ठीक, उसके बाद से हम लोग देख लेते हैं इसमें epithelial tissue के बारे में बोला गया हुआ है। तो epithelial tissue जो होता है क्या होता है, epithelial tissue is one of the four primary types of tissue. यह four primary types of tissue में से एक, एक tissue है, जो प्राइमरी टाइप्स ऑफ tissue में से एक tissue है of tissue in the body alongside connective muscle and nervous tissue. It serves several key functions and has unique characteristics that distinguish it from other tissue types. क्या बोला कि epithelial tissue जो है, epithelial tissue यह अलॉन्ग साइड कनेक्टिव मसल, एक दूसरे मसल, एक मसल से दूसरे मसल में कनेक्टिव करके रखता है। या नर्वस tissue, नर्वस tissue का काम जानेंगे कि जो मैसेज हो, मैसेज को फॉरवर्ड करने का और लाने और ले जाने का काम करता है। एक यह जो epithelial tissue है यह एक की फंक्शन भी रखता है, एक की फंक्शन भी रखता है, हैज यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स, इसका जो कैरेक्टरिस्टिक यूनिक है। उसके बाद से देख लेते हैं इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है कि characteristics, characteristics of epithelial tissue. इसमें सबसे पहले आ जाता है सेलुलरिटी। यह क्या काम करता है, सेलुलरिटी का काम करता है। Epithelial tissue is composed of tightly packed cell with मिनिमल एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स, यह जो है एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स, मैट्रिक्स रखता है। और टाइटली पैक्ड, यह जो होता है टाइटली पैक्ड रहता है, सेलुलरिटी में परफॉर्म करता है, सेल के बनने में यह वर्क करता है। उसके बाद से पोलैरिटी, यह पोलैरिटी में भी हेल्प करता है, सेलुलरिटी में तो हो गया, उसके बाद से पोलैरिटी में भी हेल्प करता है। तो पोलैरिटी में क्या है, it has an apical surface facing the external environment और ल्यूमेन ऑफ ऑर्गन्स। Epithelial tissue में जो पोलैरिटी जो है, पोलैरिटी में क्या काम करता है, यह एक स्पाइकल सरफेस है जो फे-, फेसिंग क्या करता है, एक्सटर्नल इन्वायरमेंट, मतलब बॉडी के बाहर जो कोई भी अगर इन्वायरमेंट हो, अगर टेम्परेचर रेजेज हो, टेम्परेचर बढ़ जाए या घट जाए, सर्दी का मौसम हो, तो वो उसको फेस करने का काम करता है क्या, epithelial tissue जो है, इसमें पोलैरिटी में काम करता है। उसके बाद से क्या बोलना है कि बेसल सरफेस या बेसल सरफेस में भी काम करता है, attached to the basement membrane that connect it to underlining connective tissue. यह क्या बोला है कि अटैच करने का काम करता है या बेसमेंट मेम्ब्रेन, जो बेसमेंट मेम्ब्रेन है उसमें भी कनेक्ट, अ, अटैचमेंट कराता है और कनेक्ट करता है क्या किसको, underlining connective tissue. Connective tissue में जो, अ, connective tissue जो होता है, जो अंडरलाइनिंग होता है, जैसे आप बताए थे कि इंटेस्टाइन में जो क्या होता है connective tissue होता है, उस वो अंडरलाइनिंग जो होता है उसमें भी वह कनेक्ट करने का काम करता है, इसको पोलैरिटी में वो आता है। उसके बाद से इसमें क्या क्या काम करना है कि एडवास्कुलर रीजनरेशन सेल जंक्शंस, या क्या क्या में हेल्प करता है, सबका अलग अलग डिफिनेशन भी लिख सकते हैं, लेकिन बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी इसलिए शॉर्ट में बता रहे हैं। एडवास्कुलर भी काम करता है, एवास्कुलर और रीजनरेशन। रीजनरेशन मतलब हो गया कि, अ, अगर कोई भी मसल कट जाता है या, अ, कोई वुंड हो जाता है तो वुंड को हीलिंग करने के लिए ये एपिथेलियल का ही काम होता है। एपिथेलियल सेल जो है, epithelial tissue ही जो इसको, अ, फिल करता है, भरता है। और जो जख्म हो जाता है, कुछ हो जाता है, तो उसमें जो गड्ढे हो जाते हैं, स्पेस खाली हो जाता है, उसको हील करने का काम भी करता है ये। और सेल जंक्शन, सेल जंक्शन मतलब हो गया कि, अ, डिफरेंट टाइप्स के जो जंक्शन है, जो एक जगह से दूसरे जगह मैसेज जाने के लिए जो पॉइंट बना।